नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप जो ये देख रहे हैं खूबसूरत से फूल, ये आइस फ्लावर हैं। कितने सारे कलर के फूल खिले हुए हैं तो ये बताने की ज़रूरत तो है नहीं कि आइस फ्लावर कितने सारे कलर में आते हैं। आप देख ही रहे होंगे कि कितने सारे कलर हैं ये खूबसूरत से। और मैं एक बात यहाँ पे और बता दूँ कि ये वही फूल हैं जो मैंने वो दस दस रुपए के पौधे मंगाए थे ना, जो एक गड्डी में दस रुपए में कम से कम सात आठ पौधे आए होंगे। ये सारे वही फूल हैं। अब आज आप देख रहे होंगे कि कितने अच्छे खिल गए हैं, सभी खूब खिले हैं। और देखो कितनी बर्ड्स भी आई हुई हैं इनमें, सब में बर्ड्स आ रखी हैं। बस फूल खिलने के लिए तैयार हैं सारे। लेकिन ये जो आइस फ्लावर होते हैं ना, बहुत दिन तक नहीं रहते ये, बस कुछ दिनों में खिलकर ही ख़त्म हो जाते हैं। अभी वैसे आइस फ्लावर को लगाने का टाइम तो नहीं है कि हम आइस फ्लावर को लगाएँ, लेकिन ये वीडियो मैंने इसलिए डाला है कि आप लोगों से शेयर करने के लिए कि जो मैंने पौध मंगाए थे वो कितने अच्छे हुए। और अगर हम इस तरह से छोटी छोटी पौधे ख़रीद के ले आएँ तो उससे हम अपने काफ़ी मनी, टाइम वाइम सब सेव कर सकते हैं। बस थोड़ा सा मेहनत करने की ज़रूरत है कि थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो हमें अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। और जो ये फूल इनके देख रहे होंगे आप, ये सूख गए ना, तो इन्हें मैं हटा रही हूँ। सब में बर्ड्स आई हुई हैं, देखो ये खिल जाएँगे, कल तक खिलेंगे, कल तक नहीं खिलेंगे तो परसों तक तो खिल ही जाएँगे। कितने सुंदर लग रहे हैं। और ये छोटे छोटे पॉट में मैंने लगाए हुए हैं, यहाँ देखो बहुत बड़े पॉट नहीं है ये, छोटे छोटे पॉट हैं। और पानी तो मैं इनमें देख कर ही डालती हूँ इनकी आवश्यकता अनुसार। और फर्टिलाइज़र की बात करें तो मैंने लगाते समय इनमें गोबर की खाद डाली थी। उस समय मेरे पास गोबर की खाद ही थी तो मैंने गोबर की खाद ही डाली थी। आपके पास जो भी फर्टिलाइज़र हो आप लगाते समय वो डाल सकते हैं और किसी भी तरह के पॉट साइज़ में लगा सकते हैं। अगर पॉट काफ़ी बड़ा है तो फिर उसमें दो प्लांट लगा सकते हैं और छोटा है तो एक ही प्लांट लगाएं। और फूल तो देख ही रहे होंगे आप कितने खूबसूरत हैं और हर कलर में है। ये वाइट है और ये डार्क पिंक है, ये येलो कलर है, ये बिल्कुल लाइट पिंक कलर है, बेबी पिंक होता है ना, बेबी पिंक है। अब आप देख रहे होंगे इस समय शाम के सवा चार बज रहे हैं, तो ये थोड़ा थोड़ा बंद हो रहे हैं और ये शाम होने तक जैसे अंधेरा होगा ना, बिल्कुल बंद हो जाएंगे ये।
और फिर सुबह खिलते हैं, मैंने कल आज सुबह नोट किया मैंने तो दस बजे के बाद खिलना शुरू हुए थे ये, सब बंद हो रहे हैं ये। देख रहे होंगे आप, कुछ देर में ये भी बंद हो जाएँगे। और सुबह दस बजे के आसपास इतने टाइम कुछ खिल जाते हैं जल्दी, कुछ थोड़ा देर में खिलते हैं। आज सुबह ही मैंने नोट किया था, मैं वेट कर रही थी इनका कि कब खिलें तो मैंने तब देखा। तो पॉट साइज़ की बात हो गई सनलाइट की तो सर्दियों में तो हर प्लांट को धूप चाहिए ही होती है। और ये विंटर फ्लावर है, विंटर का एक खूबसूरत सा फूल है, जैसे आप देख ही रहे होंगे। लगाते समय गोबर की खाद डाली थी और जो बाद में मैंने जब इनकी ग्रोथ अच्छी हो गई थी ना तो कुछ दिन बाद मैंने इनमें फिर लिक्विड फर्टिलाइज़र डाला था। मेरे पास मैंने बना रखा था उस समय अनियन पिल और बनाना पिल का लिक्विड फर्टिलाइज़र तो मैंने वही डाला था इसमें। और इनकी गुड़ाई कर दी थी मैंने दो बार। और मुझे नहीं लगता कि अब गुड़ाई करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि तब तक तो इनका सीज़न ही चला जाएगा। बहुत दिन तक रहते नहीं है ना ये, इसलिए। और फूलों की तरह बहुत दिन तक नहीं रहते, जैसे और फूल रहते हैं ये फ्लॉक्स, गजनिया वगैरह, उन फूलों की तरह ये बहुत दिनों तक नहीं रहते। अगर रहते तो बहुत खूबसूरत लगते, जल्दी ही इनका सीज़न ख़त्म हो जाता है। अभी इनको लगाने का टाइम तो गया, अब तो नहीं लगा सकते इन्हें, लेकिन आप अगले साल इन्हें ज़रूर लगाना। वीडियो मैंने इसलिए डाला है कि मैं ये बताना चाहती थी आपको कि जो मैंने पौधे मंगाए थे वो बहुत अच्छे हो गए और उनमें फूल भी बहुत अच्छे, बहुत प्यारे फूल खिले हैं। आप देख सकते हो कि कितने प्यारे प्यारे फूल खिले हैं। ये वाइट कलर भी बहुत प्यारा लग रहा है, सुंदर सा। और कोई भी टहनी ऐसी नहीं है जिसमें कलियाँ ना आई है, सब में ये कलियाँ हैं इनकी। ये देखो, ये कलियाँ हैं, ये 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 सारी कलियाँ हैं, सब में कलियाँ बन रही हैं यहाँ। ये देखो यहाँ कलियाँ, सब में इधर सब जगह कलियाँ बन रही हैं। बहुत ही सुंदर लग रहा है फूल देखने में, इतने प्यारा और कितने ज़्यादा खिले हुए हैं। आप खुद ही देख लो कि कितने ज़्यादा खिले हुए हैं। पीले पीले के अंदर महरून, फिर उसके अंदर भी एक चक्र है और ये डार्क रानी कलर, उसके अंदर भी महरून, फिर उसके अंदर भी एक चक्र सा बना हुआ है। ये वाइट है, वाइट के अंदर भी महरून सेड, मतलब बहुत ही अच्छे लग रहे हैं देखने में, बहुत ही खूबसूरत। और ये देखो इस तरह से लग रहे हैं, ये मेरे स्टैंड में लगा रखे हैं मैंने। और इन जो ये पॉट दिख रहे होंगे आपके, इनके कलर फेड हो गए थे, तो मैंने किया इनमें ये कलर ऐसे ही कर दिया, जो कलर घर में रखा हुआ था ना वही कलर कर दिया। अब शाम होते होते ना ये सारे फूल जो आपको दिख रहे हैं सब बंद हो जाएंगे, फिर सुबह खिलेंगे ये। और फिर मैं आपको एक बार और बता देती हूँ कि ये मेरी वही दस रुपये वाली पौध है, जो मैंने दस रुपये की पौध लाई थी ना और उन्हें लगाया था उन प्लांटों को। ये सारे वही हैं मेरी, वही दस रुपये वाली पौध है और इतनी अच्छी हो गई हैं। अभी तो और भी लगा रखी हैं काफ़ी सारी। मैं जितने भी लगाए थे वो पौधे, उन सब का रिज़ल्ट आपको बताऊंगी। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए और हमेशा इसी तरह अपना सहयोग बनाए रखने के लिए और आपके प्यार और स्नेह के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।